चलिए बात बुरहानपुर की कर लेते हैं, जहां सांसद ज्ञानेश्वर पाटिल का एक जुदा अंदाज देखने को मिला है। दरअसल हुआ यूं कि सांसद ज्ञानेश्वर पाटिल दिल्ली से शीतकालीन सत्र में शामिल होकर बुरहानपुर पहुंचे थे और यहां से वो अपने वाहन की वजह की जगह ऑटो रिक्शा से घर पहुंचे। उनके साथ उनकी पत्नी भी थी। जब उनसे ऑटो रिक्शा से घर जाने को लेकर सवाल पूछा गया तो कहा कि ऐसा इसलिए किया ताकि लोगों को ये संदेश जाए कि ट्रेन में सफर करने के बाद अपने वाहनों का कम और ऑटो रिक्शा टैक्सी का उपयोग ज्यादा करना चाहिए, क्योंकि कम वाहनों का उपयोग होने से पर्यावरण की रक्षा होगी, साथ ही टैक्सी चलाने वाले को रोजगार मिलेगा।
मैं तो सभी से निवेदन करूँगा जो भी रेल से यात्रा करते हैं कि वो अपनी गाड़ी का कम उपयोग करें और जो ऑटो रिक्शा है उसका उपयोग करेंगे तो पर्यावरण का भी संरक्षण होगा, डीज़ल की बचत होगी और जो हमारे बेचारे रात दिन वहाँ खड़े रहते हैं उनको भी रोज़गार मिलेगा। और दूसरा कारण ये था कि मैं रात को साढ़े तीन बजे आया, साढ़े तीन बजे आया तो ड्राइवर की नींद ख़राब होगी और वो भी एक इंसान है, हमको उसकी भी चिंता करना चाहिए। और जो बेचारा वहाँ रात दिन धूप में, बारिश में, ठंड में जो सिकुड़ता है उसकी भी हमने रोज़ी रोज़गार की चिंता करना चाहिए। तो इस बात को लेकर मैं ऑटो रिक्शा में आया।
तो सांसद ज्ञानेश्वर पाटिल का जुदा अंदाज और उनकी सादगी यहाँ पर दिखाई दी। आगे।